तालिबान ने पंजशीर पर कब्जे का दावा किया है। तालिबान के ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि तालिबान ने रेजिस्टेंस फोर्स के हाथों से पंजशीर का आखिरी इलाका भी हासिल किया। सोशल मीडिया पर इसकी एक फ़ोटो भी वायरल हो रही है, जिसमें तालिबान के दहशतगर्द अपने सियासतदां के साथ पंजशीर प्रोविंशियल गवर्नर कंपाउंड के गेट पर खड़े हैं। उनके पीछे तालिबान का झंडा नज़र आ रहा है। फ़िलहाल इस बार में तालिबान के गुट के एक नेता अहमद मसूद की तरफ़ से कोई बयान नहीं आया। इससे पहले खबर आई थी कि पंजशीर में एनआरएफए ने काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर जंग के रोकने का ऐलान किया। इस ऐलान से यहाँ के तालिबान की वापसी के बाद सामने आई। आपको बता दें, पिछले करीब दो हफ़्ते से ज़्यादा के समय से तालिबान इस घाटी को अपने कब्जे में लेने के लिए अहमद मसूद और अफ़गानिस्तान के साबिक अमरुल्लाह सालेह की फ़ौज के साथ जंग कर रहा था।